आप सोच रहे होंगे कि हम तो जैन धर्म के बारे में सुन रहे हैं, ये एक धर्म है, ये एक पंथ है, एक मान्यता है, ये कुछ लोगों का एक एक ग्रुप है जो एक तरीके से बिलीव करते हैं। वास्तव में देखा जाए तो जैन दर्शन कोई धर्म नहीं है, एटलीस्ट वो धर्म तो नहीं है जिस धर्म को हम संप्रदायों में बांट देते हैं और धर्म मानते हैं। धर्म शब्द का अर्थ, धर्म ये जो शब्द है ये संस्कृत का शब्द है और इसका अर्थ होता है वस्तु का स्वरूप। वस्तु का स्वरूप यानी कि अग्नि का धर्म क्या है? अग्नि का धर्म है उष्णता, ये है धर्म। तो मेरा और आपका धर्म क्या है? यदि मैं अपने आप को मनुष्य मानूं तो मैं मनुष्य धर्म पालन करता हूं, मैं अपने आप को पत्नी मानूं तो मैं पत्नी धर्म पालन करता हूं, मैं अपने आप को जीव मानूं तो जीव का धर्म क्या है? ये जानने के लिए पहले जीव के स्वभाव को समझना पड़ेगा और उसका स्वभाव जो है अगर वही ये जीव करता है, उसको फॉलो करता है, नेचुरली रहता है, सहज रहता है। पानी का धर्म क्या है? बहना। पानी का धर्म क्या है? शीतलता। तो जब पानी उबल जाता है और गर्म हो जाता है तो क्या वो अपने धर्म का पालन कर रहा है कि नहीं? वो अपने धर्म से भ्रष्ट हो गया है। घी, घी का धर्म क्या है? यदि कोई जल जाए उस पर घी लगा दो तो उसको बहुत शांति मिलती है। लेकिन अगर वो ही गर्म घी हो और आप जले हुए हो, अरे आप नहीं जले हुए हो तो भी आपको जला देगा भाई। तो इसका मतलब ये निकला कि जो व्यक्ति धर्म से भ्रष्ट हो जाता है, वो घी जब गर्म हो गया तो अपने धर्म से भ्रष्ट हो गया, यानी कि अब वो शीतलता नहीं दे पा रहा है। इसलिए घी को मत फेंक देना, इसलिए घी को ठंडा करना ताकि वो अपना कार्य कर पाए, क्योंकि उसका धर्म ये कभी बदलेगा नहीं। वो क्षणिक एक समय में किसी किसी के प्रभाव में आकर अपने धर्म से भ्रष्ट हो सकता है, पर उसका सनातन धर्म कभी बदलता नहीं है। नित्य धर्म जैसा है वैसा ही रहता है। तो पहला डिसीजन जो हर जैनी करना चाहता है वो ये है कि उसका अस्तित्व क्या है और उसका धर्म क्या है। और ये धर्म एक्चुअली देखा जाए तो Science है, नहीं? Science क्या करता है? Science क्या बताता है? Science यही तो बताता है कि कौन सी वस्तु कैसी है। आप केमिस्ट्री की क्लास में बैठ जाइए, रसायन विज्ञान में बैठ जाइए, आप हर एक का प्रॉपर्टी ढूंढते हैं कि नहीं ढूंढते हैं? ऑक्सीजन कैसे काम करता है, कार्बन डाइऑक्साइड कैसे काम करता है, किस के प्रभाव में आके वो किस रूप से परिणमित हो जाता है।
तो ऐसे ही ये विज्ञान है, ये वस्तु विज्ञान है। हाँ? जैन दर्शन अपने आप को वैज्ञानिक मानता है, क्योंकि जैन दर्शन को सिर्फ इसमें इंटरेस्ट है कि मैं हर पदार्थ के विज्ञान को समझूं। तो जीव, मैं तो जीव हूं ना, मैं तो आत्मा हूं, मैं मनुष्य नहीं हूं। तो यदि मैं अपने आप को जीव मानता हूं तो उस जीव का विज्ञान कौन सा विज्ञान है जिससे जीव को शांति मिलेगी, खुशी मिलेगी? तो जैन दर्शन ऐसे जीव के विज्ञान को जिससे उसे हमेशा के लिए शांति मिलेगी, उसे वीतराग विज्ञान कहता है। ये विज्ञान है। पराधीनता में मेरा मेरा स्वभाव नहीं है, मेरा धर्म नहीं है। कोई मुझे कंट्रोल करे, कोई मुझे नचाए अपने इशारों के ऊपर, मैं किसी और के प्रभाव में जैसा हूं वैसा ना रह जाऊं, ये मेरा विज्ञान नहीं हो सकता है। कर्मों के अधीन में हो जाऊं, ये मेरा विज्ञान नहीं हो सकता है। ये तो अग्नि, ये तो पानी गर्म हो रहा है। तो फिर जीव का धर्म क्या है? अब देखा जाए तो जैन दर्शन के सारे सिद्धांत आप यदि थोड़ा सा बारीकी से देखेंगे तो ये जीव मात्र का विज्ञान है और सारे सिद्धांत जीव मात्र के धर्म की पूर्ति करते हैं, यानी कि जीव मात्र सुखी कैसे हो, इस बात को बताते हैं। आप जानते हो अपना असली धर्म क्या है हर हर जीव का? विचार करना, आप खुद ही अपने मन को टटोल के देखना कि हर जीव का असली धर्म क्या है। किसे हम अपना धर्म मानते हैं? सुखी होने को। सोकर सुख मिले तो सोकर सुख सुखी होना चाहते हैं, और जगकर सुख मिले तो जग के सुखी होना चाहते हैं। खाकर सुख मिले तो खा के सुखी होना चाहते हैं, उपवास करके सुख मिले तो उपवास करके सुखी होना चाहते हैं। कमाकर सुख मिले तो कमाकर सुखी होना चाहते हैं, और खर्च करके सुख मिले तो खर्च करके सुखी होना चाहते हैं। यानी कि मेरा मूलभूत धर्म, एक चींटी अपने दाने को यदि बटोरती है और उसे जाके कहीं रखती है तो उसका धर्म क्या था कि उसको शांति चाहिए था, सुख चाहिए था, उसे भूखे पेट की आकुलता नहीं चाहिए थी, अपनी व्यवस्था कर रही है। तो हर जीव का धर्म है सुखी होना, खुश रहना। यदि मैं ये दो बातें पहले तो मान लूं कि मैं जीव हूं, और दूसरी बात मैं ये मान लूं कि मुझे सुखी होना है, यही मेरा धर्म है। जिसको मानकर, जैसे मानकर, जो करके मुझे सुख मिले, मैं वो करने तैयार हूं। एक सीरियल किलर होता है, उसको यदि मार के लगता है कि मुझे सुख मिलेगा तो वो मारने चला जाता है। यानी कि मैं अच्छे से अच्छा, बुरे से बुरा कोई भी कार्य करने तैयार हूं। लोग ड्रग्स ले लेते हैं, कोई बात नहीं, अस्सी साल नहीं जिएंगे, बीस साल में मर जाएंगे, लेकिन जितने पल जिएंगे आनंद में तो जीऊं। ये फिलोसफी क्यों है?
अरे इसलिए है क्योंकि वो सुखी होने को जाने अनजाने में भी मानता है कि मेरा यही धर्म है। तो जो धर्म है, जो सिद्धांत है, जो मुझे सुखी कर सके, वो सिद्धांत ही मेरे लिए रेलिवेंट होना चाहिए। और यदि हर जीव को सुखी होना है तो जैन दर्शन उन सारे सिद्धांतों को बताता है जिससे कि वो सुखी हर जीव अगर उनको अपना ले तो सुखी हो सके।